आत्मा की खोज, अनंत शक्ति, आनंद और शांति, ईश्वरीय भक्ति के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल से। आपका अपना चैनल गुरु अशोक तिवारी, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम।
श्री गणेशाय नमः। तो बंधुओं, इस प्रकार से हम सबसे ज़्यादा अपने शरीर को ही चाहते हैं और वही शरीर सबसे पहले हमारा साथ छोड़ देता है। अब प्रत्येक मनुष्य अपने जीते जी दूसरे क्रम पर सबसे ज़्यादा किसको चाहता है? तो बंधुओं, दूसरे क्रम पर मनुष्य अपनी जो जर, ज़मीन, जायदाद, धन और दौलत है, उसको ही चाहता है। तो यह हमारी धन, दौलत, ज़मीन, जायदाद, रकम, रुपया, पैसा, ये सब पैसे के रूप में शमशान के दरवाजे तक ही उस मरे हुए व्यक्ति के साथ में जाता है। अब ये सब चीज़ें कैसे उस मरे हुए व्यक्ति के साथ में शमशान के दरवाजे तक जाती है, तो उसके बारे में हम आपको बता रहे हैं कि जब कोई व्यक्ति मृत्यु को प्राप्त हो जाता है, तब हम क्या करते हैं कि उसकी अर्थी को सजा करके और शमशान में ले जाते हैं। तो घर से शमशान का जो द्वार है, वहाँ तक जाते समय हम क्या करते हैं कि उस शव के ऊपर सूखे मेवे जैसे दाख, चिरौंजी, खारक, बादाम और मखाने तथा कुछ रुपये और पैसे, ये सब मिला करके हम उस सब के ऊपर डालते हुए चलते हैं। तो ये क्रिया हमारी कहाँ तक चलती रहती है कि घर से और शमशान का जो दरवाज़ा है वहाँ तक हमारी ये क्रिया चलती रहती है। तो यह दाख, चिरौंजी, मखाने, बादाम, काजू, किशमिश और रुपया पैसा, ये सब ये सब चल और अचल संपत्ति के प्रतीक हैं। इन सबको हम उस शव के ऊपर बलिहारी करते हुए घर से और शमशान के दरवाजे तक ले जाते हैं। तो कहने का अभिप्राय ये हुआ कि जो हमारी चल और अचल संपत्ति है, वह सब भी जो है शमशान के दरवाजे तक ही हमारा साथ देती है। इसके पश्चात शमशान में जब प्रवेश करते हैं तो मात्र शव ही प्रवेश करता है और उसके परिवार के लोग होते हैं या जो इष्ट मित्र होते हैं, नाते रिश्तेदार होते हैं, ये सब प्रवेश करते हैं। परंतु जो उसका ऐश्वर्य है, वह शमशान के दरवाजे तक ही सीमित रहता है, भीतर नहीं जाता है। अब अरे भाई, यह तो उसका ही कमाया हुआ था, उसकी अपनी दौलत थी, उसने बड़े लगन और प्रेम से इस दौलत को कमाया था। फिर उसकी यह दौलत या जो चल और अचल संपत्ति है, वह उसके साथ में भीतर शमशान तक क्यों नहीं गई? अब जिस व्यक्ति की यह समस्त चल और अचल संपत्ति है, जो व्यक्ति मर गया है, जब वह व्यक्ति जीवित था तब तो लोगों से इसका बड़ा बखान करता था, मेरे पास में इतना रुपया और पैसा है, इतनी ज़मीन है, इतनी जायदाद है, इतनी रकम है, इतनी फैक्ट्रियां हैं, मेरा इतना नाम है। ये सब वह लोगों के बीच में कहा करता था। अब जब यह सब संपत्ति तेरी थी तो तेरे साथ क्यों नहीं चली गई? क्यों यहीं पर रह गई? क्यों तू अकेला चला गया? तो बंधुओं, इस संसार में कुछ भी अपना नहीं है, सब पराया है। जिसको हम जितना ज़्यादा अपना समझते हैं वो उतना ही ज़्यादा पराया है। यह जो दुनिया की वस्तुएं हैं ये सब यहीं धरी की धरी रह जाएगी, कुछ भी साथ में नहीं जाएगा। इस बात को आत्मसात करते हुए हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि ईश्वर ने हमें मनुष्य बनाया है और हम इस धराधाम के ऊपर जन्म लेकर के हमारा कर्तव्य बनता है कि हम मानवोचित कार्य करें और साथ में ईश्वर चिंतन भी करें, ताकि हमारा और हमारे परिवार का भी कल्याण हो। बंधुओं, आज के लिए बस इतना ही। शेष फिर नए विषय के साथ में आपकी सेवा में उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए, धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।